दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 13 जून की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की संसद और नेशनल असेंबली को राष्ट्रपति ने भंग कर दिया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में कहां पर ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया? पहले क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? रूस में, यानी कि B is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी संस्था ने यूडीएएन कार्यक्रम शुरू किया? दूसरी क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आईआईटी कानपुर ने, यानी कि A is the right answer. Question number three है, हाल ही में उड़ीसा के नए मुख्यमंत्री कौन बन गए? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों मोहन चरण मांझी, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से कौन लगातार दूसरी बार विदेश मंत्री बनने वाले पहले व्यक्ति बने? Very very important question mark करना इसको। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा दोस्तों एस जयशंकर जी, यानी कि B is the right answer. Question number five है, पीएम आवास योजना के तहत तीन करोड़ नए घर बनाने का फैसला किस आ, किया गया है? पीएम आवास योजना कब शुरू की गई थी? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जून 2015 में, यानी कि A is the right answer. अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, the state of world fisheries and aquaculture 2024 report किसके द्वारा जारी की गई? दोस्तों राइट आंसर रहेगा फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा एक विशेष एनआरआई सेल की स्थापना की जाएगी? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों हरियाणा, यानी कि B is the right answer. Question number आठ है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार महाराणा प्रताप टूरिज्म सर्किट में 100 करोड़ रुपए का निवेश करेगी? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजस्थान, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, हाल ही में आ, किस देश के उपराष्ट्रपति का एक विमान दुर्घटना में निधन हुआ है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मलावी, यानी कि C is the right answer. Question number दस है, हाल ही में जारी एटीपी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहे हैं? अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ में। और ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जैनिक सिनर, यानी कि right answer is A. Question number ग्यारह है, हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल शिक्षक ओलंपियाड 2024 में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर रहेगा शिल्पी अग्रवाल, यानी कि C is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में किस देश की संसद ने आईएसए सदस्यता के लिए रूपरेखा समझौते को मंजूरी दी है? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नेपाल, यानी कि B is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में गेल किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी केटीए इथेन क्रैकर परियोजना स्थापित करेगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश, यानी कि C is the right answer. Question number fourteen है, हाल ही में किसे नीति आयोग में निर्देशक नियुक्त किया गया है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर रहेगा आशीष कुमार दास को, यानी कि B is the right answer. Question number fifteen है, हाल ही में hockey men's men's junior world cup 2025 की मेजबानी कौन करेगा? सही आंसर रहेगा दोस्तों अपना भारत, यानी कि C is the right answer. Question number sixteen है, हाल ही में किसने अपना छठा एटीपी चैलेंजर टेनिस खिताब जीता है?
क्वेश्चन नंबर 16 का सही आंसर रहेगा सुमित नागपाल, यानी कि C is the right answer. Question number 17 है, हाल ही में कौन सीसीआई के सचिव नियुक्त हुए हैं? क्वेश्चन नंबर 17 का सही आंसर रहेगा इंद्रपाल सिंह बिंद्रा, यानी कि C is the right answer. Question number 18 है, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? World day against child labour. Right answer रहेगा 12 जून को, यानी कि A is the right answer. उन्नीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में Canadian Grand Prix F one race 2024 को किसने जीता है? क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर रहेगा मैक्स वेरस्टेपन, यानी कि राइट आंसर इज बी. ठीक है, उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाल ही में एम एम ए यानी कि मिक्स मार्शल आर्ट में शामिल होने वाले पहले भारतीय पुरुष कौन बने हैं? राइट आंसर रहेगा दोस्तों संग्राम सिंह। बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। अब मेरे प्यारे दोस्तों 20 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Daily करंट अफेयर के 20 क्वेश्चन आंसर्स हमने कवर कर लिए। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में मोटो जीपी इंडिया 2025 कहाँ आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहा जाता है? इसके लिए मैं आपको 5 सेकंड का समय देता हूं, कमेंट बॉक्स में तब तक आप आंसर बता दीजिए। आई होप कि आप सबने आंसर बता दिया होगा। देखिए, भारत का शक्कर का, का कटोरा कहा जाता है किस राज्य को? तो राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश को, यानी कि C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, चर्चा में रहा सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों उत्तर प्रदेश में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। तो ये भी आपको याद रखना है भाई।
प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं कि मास्टर PDF में आपको सारे सब्जेक्ट मिलते हैं, वो भी मात्र एक सौ सत्तर रुपये के अंदर, तो आप इस PDF को ज़रूर ले लीजिएगा। इसमें सारे सब्जेक्ट हैं, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, और वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। अगर आपको पेमेंट करने के बाद में PDF व्हाट्सएप पर नहीं मिली है तो पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस व्हाट्सअप नंबर पर भेज देना, आपको PDF व्हाट्सएप पर भी मिल जाएगी। ठीक है, thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।